Hello Friends, तो आज मेरी मम्मी आपके साथ शेयर करेगी नमकीन सी रेसिपी। आज हम बनाएंगे Bhujia Chaat. चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हमने एक बाउल लिया है जिसमें हम ऐड करेंगे दाल भुजिया, जिसमें सब कुछ मिक्स है। इसमें दाल भी हैं, बड़े भुजिया भी हैं, छोटे भुजिया भी हैं और कुछ मूंगफली वगैरह भी है। आप यहाँ पर अपनी टेस्ट के अकॉर्डिंग या फिर जितना आप खाना पसंद करते हैं उतना ऐड कर सकते हैं। और फिर हम इसके ऊपर ऐड करेंगे कटे हुए प्याज। यहाँ पर हमने एक बड़े साइज़ का टमाटर कट कर लिया है और इसे भी हम डाल देंगे। साथ में हम ऐड कर देते हैं बारीक कटे हुए खीरे। यहाँ पर हमने हाफ खीरे को कट कर लिया है। और फिर हम इसमें ऐड कर देंगे हरी मिर्च। आप यहाँ पर कम क्वांटिटी कर सकते हैं। और फिर हम इसमें ऐड करेंगे कुछ हरा हरा धनिया। बस बनकर तैयार है। ओ, हमने इसमें मसाले तो डाले ही नहीं, चलिए डालते हैं मसाले। तो यहाँ पर हमने डाल दिया है जीरा, भुना हुआ जीरा, और ऊपर से ऐड कर दिया है काला नमक। कितना अच्छा टेस्ट आएगा आप इमेजिन करो। और फिर हमने इसके ऊपर डाल दिया है सिंपल नमक जो हम सब्जियों में डालते हैं। फिर हमने डाल दी है लाल मिर्च पाउडर। इसके बाद ज़रा सा काली मिर्च पाउडर भी हमने ऐड कर दिया है। अब हम इसमें डालते हैं नींबू का रस ताकि ये कुछ चटपटा हो जाए। अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ चैनल को Subscribe करें। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ Like करें एंड कमेंट में हमें बताएं आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो नींबू डालने के बाद हमने इसके ऊपर से ऐड कर दी है इमली की चटनी, जिसकी रेसिपी हमने आपके साथ शेयर कर रखी है। अगर आपने नहीं देखी है तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, आप जाकर देख सकते हैं। अच्छे से मिक्स करें और सर्व करने के लिए रेडी है। शाम की चाय के साथ ये नमकीन Bhujia Chaat मिल जाए तो चाय का मज़ा दुगना हो जाता है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर करिएगा। मिलते हैं न्यू वीडियो में। Thank you.